दोस्तों, आज हम बनाएंगे बिना तेल का बहुत ही हेल्दी व टेस्टी नाश्ता, जिससे बच्चे भी बहुत पसंद से खाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम आटा लगाएंगे। तो इसके लिए बाउल में हम ले रहे हैं दो कप गेहूं का आटा, जिससे हम रोटी बनाते हैं। आधा चम्मच अजवाइन, थोड़ा सा नमक डालेंगे और इनको मिला लेंगे। मिलाने के बाद आधे आटे को एक अलग बाउल में निकाल लेंगे और आधे आटे को बाउल में छोड़ देंगे, क्योंकि इनका हमें आटा गूंथकर तैयार करना है। अब हमने एक बंच पालक ली है। धुलने के बाद इनको जार में डाल देंगे। साथ में डालेंगे एक हरी मिर्च और एक टुकड़ा अदरक का। इनको बिना पानी डाले पीस लेंगे। इस पेस्ट को आटे वाले बाउल में डालेंगे और इनको आटे में मिक्स करके इनका आटा गूंथ लेंगे। आटे को हमें बहुत ज़्यादा मुलायम नहीं रखना है, रोटी के आटे से थोड़ा सख्त गूंथना है। ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी डाल लीजिएगा, या मुलायम हो रहा हो तो थोड़ा सा सूखा आटा डालकर इस तरह से सख्त आटा गूंथ कर तैयार कर लीजिएगा। अब ये जो हमने अलग बाउल में आटा निकाल कर रखा था ना, उसे भी गूंथ लेंगे। अगर आपके पास पहले से गूंथा हुआ आटा हो वो भी ले सकते हैं, पर उसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर इस तरह से सख्त कर लीजिएगा। फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए एक बाउल में हम ले रहे हैं एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे, दो बारीक कटी हुई हमने हरी मिर्च ली है, आधा चम्मच जीरा डालेंगे, आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अभी हम इनको साइड में रख देते हैं। अब एक बाउल में हम लेंगे एक कप बेसन, इसमें थोड़ी सी हल्दी और आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इनका एक गाढ़ा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। और दोस्तों, यहाँ पर हमने बेसन लिया है। अगर आपके पास टाइम हो तो इसकी जगह चना दाल को तीन चार घंटे भिगोने के बाद पीसकर भी ले सकते हैं और तुरंत बनाना हो तो बेसन से ये नाश्ता बना सकते हैं। तो देखिए, इनको हमने इस तरह से गाढ़ा रखा है। अब हम इनको चार से पाँच मिनट तक फेंट लेंगे। फेंटने के बाद देखिए इनका कलर लाइट हो गया है, ये अच्छे से फूल गए हैं। इस तरह से नाश्ता हमारा जालीदार बनेगा। अब इसमें हम ये सब्जियां डाल देंगे जो हमने मिक्स करके रखी थी।
और इनको बेसन में अच्छे से मिला लेंगे। और दोस्तों यहाँ पर हमने सिर्फ प्याज टमाटर ली है, इसकी जगह आप पत्ता गोभी, बीन्स, गाजर, शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो। इस तरह से बच्चों को भरपूर सब्जियां भी मिल जाएंगी और ये नाश्ता और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाएगा। तो सभी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर ली है। फीलिंग हमारी तैयार हो गई है। अब हम ये आटा लेंगे, इनको सूखे आटे में लपेटेंगे और इनको बेल लेंगे। इनकी हमें बड़ी रोटी बेलना है और इन्हें रोटी जितना पतला रखना है। देखिए इस तरह से। अब एक इस तरह की बड़ी कटोरी ले लीजिए, इससे इस तरह से इनकी पूड़ियाँ कट कर लीजिए। किनारे के आटे को हटा देंगे और फिर से इनकी पूड़ियाँ बेलकर ले लेंगे। इस तरह से हम सारी पूड़ियाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। चाहे तो छोटी-छोटी लोई बनाकर एक-एक पूड़ी बेलकर भी ले सकते हैं। इस तरह से पूड़ी जल्दी बन जाती है। इस तरह से हमने सादे आटे की पूड़ियाँ बनाकर भी तैयार कर लिया है। अब पहले सादे आटे की पूड़ी लीजिए, इसे चकले पर रखिए और चाकू से इसे इस तरह से पतला पतला काट लीजिए। ध्यान रखिएगा दोनों किनारों पर ये जुड़ा रहे। अब एक ग्रीन वाली पूड़ी लीजिए, इसे इसके ऊपर रखिए और किनारे से इस तरह से दबा दीजिए, जिससे ये किनारे के तरफ चिपक जाएं। अब एक बड़ा चम्मच बेसन का मिश्रण लेंगे, इसे पूड़ी के बीच में रखेंगे और पूड़ी को एक तरफ से उठाते हुए इसे इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। किनारे की तरफ दबा दीजिएगा जिससे कि मिश्रण बाहर न निकले। आप चाहें तो सिर्फ पालक की पूड़ी या सादे आटे की पूड़ी बनाकर भी यह नाश्ता बना सकते हैं, पर इस तरह से ये देखने में सुंदर लगता है और बच्चे इसे बहुत पसंद से खाते हैं। इस तरह से हमने सारे नाश्ते बनाकर तैयार कर लिया है। अब इनको स्टीम करने के लिए हमने यहाँ पर एक जाली वाली बर्तन ली है, इसे ऑयल से ग्रीस कर लेंगे। आपके पास स्टीमर हो उसमें स्टीम कर सकते हैं। इसमें हम ये एक एक करके फर्रे रख देंगे और इनको तो इसके लिए हमने एक बड़े बर्तन में दो गिलास पानी गर्म होने के लिए रख दी थी। पानी गर्म हो गया है तो इसके ऊपर हम ये जाली वाला बर्तन रखेंगे और इनको कवर करके आठ से दस मिनट तक स्टीम कर लेंगे। और दस मिनट बाद ये देखिए ये अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। आप चाहें तो गर्मा-गर्म इनको ऐसे भी खा सकते हैं या ठंडा होने के बाद राई करी पत्ते का तड़का लगाकर भी दे सकते हैं। और अगर आप वर्किंग हैं तो इनको बनाकर रख लीजिए। बच्चों के टिफिन में देना हो तो चाकू लीजिए और इनके इस तरह से छोटे-छोटे पतले-पतले पीसेस काट लीजिए।
इस तरह से ये देखने में बहुत अच्छे लगते हैं। और देखिए ये कितने जालीदार बने हैं। ना दाल भिगोने का झंझट है ना पीसने का। सब्जियों से भरपूर बिना तेल का गेहूं के आटे से बने हैं तो ये हेल्दी भी हैं और टेस्टी भी। तो दोस्तों ट्राई करिए और आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।